कैसे हो सारे के सारे। अभी मैंने पिछला थर्ड चैप्टर ख़त्म ही किया था कि यार बच्चों का मैसेज आने शुरू हो गए, भैया फोर्थ चैप्टर कब लाओगे। यार पिछला वीडियो आया था, एक्चुअली थोड़ा सा इशू हो गया था, मेरा चैनल जो है वो हैक हो गया था। अब वो क्यों हुआ था ये मुझे अभी तक समझ नहीं आया, बिकॉज यार अभी तो इतना बड़ा चैनल भी नहीं है यार, आप देख रहे हो अभी मेरी शुरुआत है, तब भी चैनल को हैक किया गया। जो भी था उसको ख़त्म करते हैं, थोड़ा इशू था इसलिए नहीं आया था। अब रेगुलरली वीडियोज़ मिलेंगे आपको। आज हम chapter 4 का एक इंट्रोडक्शन ले लेते हैं कि हम इस चैप्टर में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं और आप सभी लोगों के लिए क्या-क्या इंपॉर्टेंट है। साथ में जिन बच्चों को भी डाउट से लेकर दिक्कत आती है और जिनको नोट्स चाहिए वो हमारा TELEGRAM GROUP ज्वाइन कर सकते हैं उनको, ताकि उनके डाउट भी सॉल्व हो जाएंगे। साथ में बच्चों को वहाँ पर टेलीग्राम नोट्स, नोट्स भी मिल जाते हैं चैप्टर के जो आपको चाहिए, और कोई ऐसा नहीं मिलेगा जो चैप्टर चल रहा है उसी के आपको नोट्स मिल पाएंगे या फिर जो मैं कवर करा चुका हूँ, बिकॉज आगे के ऐसे नोट्स अभी नहीं है मेरे पास। ठीक है, अब, अब हम देखते हैं। सबसे पहले यार देखो कि प्रोग्राम, सबसे पहले अब हम समझते हैं चैप्टर के नाम को पहले। तो चैप्टर का नाम है Program Execution. अब Execution का मतलब क्या होता है? Execution का मतलब होता है कि किसी भी टास्क को कंप्लीट करना। ठीक है, मान लो कोई हमारे पास अगर एक टास्क है और इस टास्क को अगर हमने कंप्लीट कर दिया, अब इस टास्क को कंप्लीट करने की जो प्रोसेस है, क्या है, इस टास्क को कंप्लीट करने की जो प्रोसेस है इसको हम बोलते हैं Execution. ओके, सो चैप्टर का नाम पहले समझो। चैप्टर का नाम क्या है? Insights into Program Execution, यानी कि एक प्रोग्राम जो है वो किस तरीके से रन करता है, हम इसके बारे में डिटेल में इस चैप्टर में पढ़ेंगे। और जितने भी टीचर्स इस चैप्टर को छुड़वा देते हैं आपका chapter 4 चैप्टर 5 बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जब आप इंजीनियरिंग में आगे आओगे तब आपको समझ में आएगा कि यार ये तो हमको क्लास 11th में ही पढ़ा दिया गया था, हमको क्लास 11th में ही बताया गया था सोर्स कोड क्या होता है, सूडो कोड क्या होता है, ठीक है, हमको बताया गया था एल्गोरिदम्स क्या होते हैं, एल्गोरिदम्स की इफिशियंसी क्या होती है। ये मैं नेक्स्ट चैप्टर की बात कर रहा हूँ, आगे, आगे वो ही पढ़ाऊंगा। आगे बढ़ने से पहले बोलना चाहूँगा कि अगर आप लोग इस चैनल को सपोर्ट ज़रूर करिए, मैं आपको ऐसा कंटेंट दूंगा जो कि यूट्यूब पे किसी ने नहीं पढ़ा होगा और उस लेवल का बेस्ट आप लोगों को पढ़ाऊंगा यहाँ पे। अब देखो, सबसे पहले हम बात करेंगे बेसिक फ्लो ऑफ कंपाइलेशन की, यानी कि जो कंपाइलेशन प्रोसेस है इसमें हम कुछ कुछ टर्म्स के बारे में जानेंगे। लाइक हम बाइनरी कोड के बारे में बात करेंगे, सोर्स कोड के बारे में बात करेंगे, ये कैसे कन्वर्ट होते हैं, ट्रांसलेशन कैसे होता है, इसके बारे में बात करेंगे। और फिर हम पढ़ेंगे ट्रांसलेशन प्रोसेस। अब जब ट्रांसलेशन होता है, बेसिकली ट्रांसलेशन क्या होता है यार, जब हमको, हमको हिंदी आती है और इनको इंग्लिश आती है, तो अब क्या करते हैं हम अपना जो मैंने बोला है ना, हम जाते हैं गूगल पे, गूगल से पूछते हैं कि भैया गूगल पे हम डालते हैं, हमारा हिंदी में हमको इंग्लिश में आ जाता है, हम इंग्लिश में डालते हैं और हिंदी में आ जाता है। तो बेसिकली वो क्या है, एक लैंग्वेज से दूसरी लैंग्वेज में कन्वर्ट करना, वो क्या प्रोसेस क्या बोलते हैं हम उसको, ट्रांसलेशन बोलते हैं। अब सेम चीज़ यहाँ पे है, ट्रांसलेशन प्रोसेस क्यों होती है? बिकॉज मैंने आप सभी को समझा रखा है कि जो कंप्यूटर है, कंप्यूटर बाइनरी कोड में चीज़ें समझता है। किसमें? बाइनरी कोड में चीज़ें समझता है, और हम सब इंग्लिश में समझते हैं। तो उस चीज़ को, उस चीज़ को कन्वर्ट करने के लिए, ठीक है, मशीन कोड को, बाइनरी कोड को, जो भी कन्वर्जन प्रोसेस होता है, इसको कन्वर्ट करने के लिए ट्रांसलेशन प्रोसेस होते हैं। अब ये कौन कौन से होते हैं? ये दो प्रोसेस को हम बहुत इन डेप्थ पढ़ने वाले हैं, बहुत इन डेप्थ पढ़ने वाले हैं। और देखो मैं कोई चीज़ छोड़ता इसलिए नहीं हूँ बिकॉज मुझे पता है आज की उसके आगे इंपॉर्टेंस क्या है आपके लिए। बिकॉज इस स्टेज पे अगर आप वो चीज़ सीख जाओगे तो इस स्टेज पे क्या होता है कि आपके जो माइंड है थोड़ा शार्प काम कर रहा होता है, ठीक है। हम थोड़ा डेडिकेटेड होते हैं हमको नंबर के लिए, सारी चीज़ों की वजह से, जिससे कि आप बहुत अच्छा सीखते हो उस स्टेज पे। इसलिए मैं कोई भी चैप्टर छोड़ नहीं रहा हूँ। कंपाइलेशन, सबसे पहले हम बात करेंगे कंपाइलेशन के बारे में, फिर हम पढ़ेंगे इंटरप्रिटेशन के बारे में। अब ये देखो दो प्रोसेस होते हैं, दो प्रोसेस, एक होता है कंपाइलेशन, एक होता है इंटरप्रिटेशन। अब थोड़ा सा आइडिया दे देता हूँ अभी से आगे। कंपाइलेशन में क्या होता है कि देखो एक प्रोसेस जो होता है वो आपका एक साथ प्रोग्राम को पूरा एग्जीक्यूट करता है, ठीक है, पूरा कन्वर्ट के ट्रांसलेट करता है। और दूसरा जो प्रोसेस है वो क्या करता है, आपको लाइन बाई लाइन ट्रांसलेट कर रहा होता है, ठीक है। इसके बारे में डिफरेंस भी पढ़ेंगे हम, कंपाइलेशन वर्सेस इंटरप्रेटर के बारे में डिफरेंस पढ़ाऊंगा आपको। इसके बाद हम पढ़ेंगे कि एक जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, ऑपरेटिंग सिस्टम बेसिकली क्या होता है और इसका रोल क्या है, ठीक है। ऑपरेटिंग सिस्टम हमारे लिए क्या ज़रूरी है, कहाँ कहाँ हमारी हेल्प करता है, ठीक है, सारी चीज़ों के बारे में जानेंगे ज़रूर। और आपको एक चीज़ बता देता हूँ, जब आप इंजीनियरिंग में आओगे ना तो आपको ये थर्ड ईयर में आप जब इंजीनियरिंग करोगे, इंजीनियरिंग के थर्ड ईयर में, और अगर आप एमसीए करते हो तो उसके आपको फर्स्ट ईयर में एक पूरा सब्जेक्ट होता है ऑपरेटिंग सिस्टम का, ठीक है। तो जो चीज़ें हैं, जो चीज़ें बिकॉज मैं इंजीनियरिंग कर रहा हूँ, जो चीज़ें मुझे पता है कि सीएस की लाइन में आपके लिए ज़रूरी है, वो मैं आपको अगर आपकी बुक में तो आपको पढ़ा देता हूँ, ठीक है, बिकॉज कल आपको हेल्पफुल ज़रूर होंगी सारी चीज़ें। अब इसके बाद में देखो इस चैप्टर में क्या है, थोड़ा सा थ्योरेटिकल है, तो नोट्स तो मैं आपको दे रहा हूँ, लेकिन मेरे नोट्स पर डिपेंड मत हो जाना यार, बिकॉज मैं क्या करता हूँ यार, नोट्स इसलिए देता हूँ बिकॉज मैं पढ़ता हूँ, मैं भी बनाता हूँ, तो मैं आप लोगों को प्रोवाइड कर देता हूँ। अब आपको मैंने बता रखा है कि आप लोग अपने नोट्स बनाओ, बिकॉज अपने नोट्स बनाने से यार वो एक अलग लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग आती है टॉपिक्स की। ये मैंने प्रॉपरली आपको वीडियो में बताया भी था, ठीक है। अभी से आप लिखना सीख जाओगे, आंसर राइटिंग सीख जाओगे, बहुत सारी चीज़ें सीख जाओगे यार। आप अपनी राइटिंग को इंप्रूव भी कर लोगे यहाँ से। इस पर सेपरेट वीडियो बनाऊंगा मैं कि कैसे अपनी राइटिंग को इंप्रूव करना है और इसकी इंपॉर्टेंस क्या है। ओके, अब देखो क्लाउड कंप्यूटिंग।
हम इसमें क्लाउड कंप्यूटिंग के बारे में इन डेप्थ जानेंगे। अब ये क्या है, देखो मैं मैं आपको बताऊंगा कि हर टॉपिक इंपॉर्टेंट है, किसी भी टॉपिक को हल्के में मत ले लेना कि भैया ये टॉपिक तो अभी तो बहुत आसान है। नहीं यार, कंप्यूटर के अगर आप Computer Science की फील्ड में बात करोगे, हर टॉपिक इन डेप्थ में इतना डेप्थ पढ़ सकते हो ना, उसके बाद में इतना ज़्यादा यूजफुल होता है वो टॉपिक। बिकॉज कल को अगर आप किसी नई फील्ड के बारे में जानोगे नहीं तो आप उसको बाद में एक्सप्लोर कैसे कर पाओगे। देखो अभी तो आपको बस प्रोग्रामिंग के बारे में पता है, आगे बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जैसे कि आपको दो नई इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज आपकी किताब में दी गई हैं, आपकी बुक में दी गई है क्लाउड कंप्यूटिंग के बारे में बताया गया है और साथ में ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के बारे में भी बताया गया है। अब यहाँ से एक और चीज़ बोलना चाहूँगा कि अगर आपकी जो लेटेस्ट बुक आपके पास है उसमें कुछ और एडिशनल भी है तो आप मुझे टेलीग्राम टेलीग्राम पर या फिर इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं या फिर मेरे INSTAGRAM पर बता सकते हैं कि भैया ये टॉपिक रह गया है, आप उसका जो फोटो है वो भेज दीजिएगा मुझे, मैं उसको भी कवर कर दूंगा। ठीक है, मैं आपके लिए इतना एक्सटेंट तक जाने को तैयार हूँ, तो आपको भी यार इस चैनल को सपोर्ट तो करना पड़ेगा। मैं देख रहा हूँ कि हाँ पिछले कुछ दिनों से बच्चे सपोर्ट कर रहे हैं, उसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। बिकॉज मैंने आप सभी के लिए देखो एफर्ट्स डाल रहा हूँ यार, आप लोगों को मैं इतनी अच्छी क्वालिटी कंटेंट देता हूँ यहाँ पर प्रॉपरली, और ऐसे ही कुछ भी नहीं दे देता हूँ, मतलब पूरे कोशिश करता हूँ कि आप उसको कनेक्ट कर पाओ अपनी डेली लाइफ से और ज़्यादा अच्छा बिल्कुल सिंपल से सिंपल तरीके से आप उसको याद भी रख पाओ। तो ये तो बिल्कुल इंट्रोडक्शन लेक्चर था, लेक्चर नहीं इसको बोलूँगा, बस एक आइडिया ले रहा था, यानी एक रफ आइडिया ले रहा था मैं चैप्टर नंबर 4 के बारे में। और हो सकता हो कि तुम बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट हो पढ़ने में, हो सकता हो कि तुम थोड़े कम इंटेलिजेंट हो, लेकिन मैं यहाँ पढ़ाने आया हूँ, इसलिए पढ़ाने आया हूँ क्योंकि मेरा मकसद है तुम्हारी अप्रोच को चेंज करना, तुम्हारी अप्रोच को चेंज करना। और देखो यार आपको सीखना पड़ेगा, चैप्टर के टाइटल से मैंने आपको समझाना शुरू किया और हेडिंग वाइज हर एक चीज़ के बारे में बताया है आपको। तो बस आज की वीडियो में इतना ही, मिलेंगे आप सभी से हम अगली वीडियो के साथ। तब तक के लिए चैनल का सब्सक्राइब बटन दबा देना और साथ में साथ में क्या करना है, शेयर करना है दोस्तों तक, बिकॉज इतना अच्छा अगर पढ़ाया जा रहा है तो अपने तक मत रखो, दोस्तों को भी शेयर करो। मिलेंगे आप सभी से हम अगले वीडियो के साथ में।